इसक्यूल का टाइम हो गया सब उठ गये देखो आपका भाई जन सब नीचे चले गए जली जली गई कोई भी नहीं है सब चले गए नीचे मुस्तफा एक वाश्रूम में जल्दी करो जल्दी जल्दी सब चली गया एट एड में आप रह गई अचलो यह हो गई रेडी आज आजो नीचे आजो नीचे वाव आयत आपके उपर यह जैकेट इतनी प्यारी लगती है पापान दे रहें बाहिर चलो मुस्तभ ऑल नहीं है इस तेजट ठंडी हवा द यह यह से मरीटि रहें कि हवा चलती है जो यहाँ इतना ठंड रूद हेट चलो ममा की रानी चलो यह देखो, पतली सी गली बनी हुए, बचों के लिए थे पतली सी गली बनी हुए, हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल है, और इनके पापा के लिए कुछ ज्यादा मुश्किल है, आज तो किसी ने नहीं बोला, कि नई गाड़ी में जाना है, भूल गए लगता है, बाई बाई, अब बाई बाई प्रफ्यूम के लिए निकाल के जाया करती हूं, अमी को इनकी खुश्बू अच्छी लगती थी तो डेली में नीचे से चुन के ना मी के पास ले जाती थी, देखो, इतना प्यारा फ्लावर निकला है, आप सुन के देखो खुश्बू कैसी है, बहुत इतना प्यारा फ्लावर निकला है, यह देखो, माशाळाला, मैं छोटा सा हमारे नेबर्स का गार्डन है, इन्होंने साथ में अपने पालक भी लगाई है, और फ्रंट पर सारे इसे इन्होंने ना रोज लगाई है, और भी काफी निकलेंगे, इवाला बहुत प्यारा निक चीनी नहीं लेनी, उसमें क्या करूँ मैं, डेली सुबा सुबा मैं यहां पर आकर चाह ले रही होती हूं, अच्छे से बॉइल कर लेते हैं, एक बार मैंने पी थी, आज से तीन-चार साल से भी शाहिद ज्यादा हो गया होगा, कि ब्लैक कॉफी बहुत अच्छी होती है, मैंने पीना ज्यादा कडवी थी कि बस एक सिपलिया था, तो उसके बाद आज दुबारा ले रही हूं, लेकिन आज मैंने सोचे, इसमें साथ में थोड़ा हनी एड करेंगे, थोड़ा टेस्ट बढ़ाने के लिए, बस बस कुल गया, पहला दीना है, तो एक कप में एक चमा दोनों का बराबर लग रहे हैं, अच इसका, थोड़े से मीठी हो जाना बहुत कडवी होगी, लेकिन नहीं, बजन कम करना तो इसको पीना पड़ेगा, अगर पीना तो इसको तेजी से मार बजन कम होगा, तो देखो आज जल्दी-जल्दी में मैंने मैंकरोनी बनानी, देखो, मैं ब्लैक काफी पीके पतली हो गई हूँ, रैडी भी हो गई हूँ, असलाम लेकुम मा यूट्यूब फैमली, कैसे अब सब आई होगे, अब सब ठीक होगे, ल्हम दिलीला हम ठीक है, और खेर-खेरियाच से है, अभी मैं मिलने वाली हूँ नताशा से, बस अभी मैंने यहां की लुकेशन घेज दी है, आज हमने प्लैन किया कि मैं फेशल भी एक ले लूँ, देखते हैं पहले वो जगा विजट करते हैं, और इसके इलावा हम अपना वो ड्रेस भी देखने जारे हैं, देखो, ड्रेस मुझे शादी के लिए देखना है, जो वो भी अगेली जाती हूं लेकिन पते निंके वालों के साथ मैं जाती हूं, अगेली बार दिल बरोगे, इनके साथ तो आती जाती है, और ये चीज तो देखो, उर सूट भी तो नया पहना, जूते भी यह वाले आज पहन लिए मने, अच्छा लग रहे हैं, अच्छा लग रहे है अच्छे तब भी मेरे हस्बंड मुझे चोड़ा करते हैं, पहुंचके मुझे लोकेशन साइन का दे ना, मैं भी बच्छों को टुइशन चोड़ूगा ना, ऐसा डरने वाली बात नी है, नताशा को भी फैमिली वाली अच्छी है, वैसे भी मैं आदत बन गए है, वैसे भ लंबा सफर करके हम आगें, अर यह रही हमारी स्पेशल गेस, नताशा वकास, और मैंने आपको बता था ना, यह पहली यूट्यूबर है जो हमारा वेलकम किया, और हमारी बात्चीत कबसे हो रही है, जैसी स्टीपी में आई थी ना, मैं तो नहीं नहीं थी, तो उस दिन से हम दोनों ने एक दूसरे को जाइन किये, और लोग कुछते हैं, आपको लेट करेंगे, आज हमने कर लिया, आज ही मुझे देखो कहां पर लेकर आई है, मुझे चेंज करने के लिए यह लेकर आई है, चलो, बेस्ट ओफ लग, आपके साथ ही बिलकुल यहां पास हूँ मैं चलो, यहां पर मैंने अपना फेस वश कर लिये, और मैं लेने जा रही हूँ यहां पर अपना हाइडरा फेशल, अपनी लाइफ में पहली बार, बहुत दफ़ा नाम सोना है, लेकिन सोचती रहूं कि हाँ, कभी लूँगी, कभी लूँगी, लेकिन हाइस दफ़ा शादी है अच्छे से अपनी स्किन का ख्याल करना है, स्किन को अच्छा बना कर जाना है, और मेरा यह पहला एक्सपिरेंस हाइडरा फेशल का सबसे पहले मुझे यहां पर क्रिंजिंग अप्लाई किया, और यह मैं वीडियो में पिक्चर में ऐसा देखा करती थी, कि पता नहीं, यह कोई पेइनफूल है, क्या चीज होती है, यह ऐसा फेस पे लगाते रहते हैं, करते हैं, तो यह हमें हीट दी जा रही होती है, हीट इतना जितना हलकी लाइट सी हीट, बस अच्छा फील होके लाइट सी हीट है, जो के बहुत जादा रिलेक्सिंग है, कुछ भी ऐसा पेइन फुल नहीं था, बहुत स्कून मिल रहा था, मुझे तो ऐसा नीद आ रही थी, तो खेर, मुझे बहुत अच्छा लगा, बाकी यहां पर जैसे मैंने आके डॉक्टर को अपनी स्किन दिखाए, आप अपनी यहां पर स्किन दिखा सकते हो, स्किन का कोई भी प्रॉब्लम है, इनका नंबर और एड्रेस सब कुछ मैं मैं मेंशन कर रही हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप यहां पर ज़रूर विजट कीजेगा, खेर मेरा अपना पहला एक्स्पिरिंस में आपको बताऊं, कि कैसा रहा, तो यहां पर मेरा फेशल हो चुक है, अभी आप रिजल निकालते, कि उनको ऐसा लग रहा था, कोई साल होगी, मेरी ब्लैक हेड्स नहीं निकले, बहुर ज़्यादा थे, और खेर, साफ तो हो गया, नाक देखो, मेरी चामक रही है, रिजल्ट मुझे फोरी तोर पे मिला, बाकी दो दिन बाद मजीद और अच्छा निकर की आता है कलर, यहां पर क्यों सुच होता है, जिनको वैक्स नहीं कराना, जिनके फेस पे बाल होते हैं, और एक अलग से शाइनिंग भी आ जाती है, उनकला फेस और अच्छा हो जाता है, जिनके फेस पे ज्यादा बाल है, वैक्स नहीं कराना, थ्रेट नहीं कराना, तो यह मुझे ए ऐसे हलकी हलकी हीट देते हैं इससे क्या होता है कि बाल जो है जड़ों से वीक हो जाते हैं और आहस्ता आहस्ता पिर जड़ेंगे एकदम से गाइब नहीं हो जाएंगे आहस्ता आहस्ता जैसे आप डेली फेस वोश करते हो या फिर क्लिंजिंग स्क्रब कुछ भी करो तो यह बहुत अच्छा लगा जैसे कोई ड़ता है कैसे कराई कैसे बालों का थेड कराय नहीं मैंने फेस पे कभी वेक्स कराया है तो उसलिया से मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी तो खेर जिसको आना है डिस्क्रिप्शन में आपको सब मिल जाएगा यहां का स्टाफ सच में बहुत ज़दा इखलाकी है और डॉक्टर बहुत अच्छी है सब जानते हैं इनको बहुत सारे सेलिबरेटी यहां पर आ चुके हैं मैं खेर पहली बार आई थी और मेरा एक्स्पिरिंस बहुत अच्छा रहा है तो जरूर जाना उसके बाद हम यहां से फिर आगे गए नताशा के साथ मैं फिर आगे गए ड्रेस देखने जिनको रेंट पे ड्रेस लेना है इतने टाइम से मैं लहंगा चोली डून रही थी और देखो फाइनली मुझे लहंगा चोली मिल गए इनका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इनका स्टोर का नेम और एड्रेस कहां पर है क्योंकि घर में ही सारा कुछ बना हुआ है चलो नताशा भी मेरी हल्प करा है यहां पर इतने ज़्यादा खुबसूरत इतने प्यारे-प्यारे है सामज में ने रहे वैसे ये भी अच्छा लग रहे है बस इसमें वो है न मैक्सी यारी है तो इतने सारे में रैट रैडे में तो मुझे जाना नहीं है मुझे एसा है कि पिंक हो बाकी graph क्यूंकि काफी डार कहींड हो यह की इतना जाद मेरून है यह वाला कि तो वजनी यह कितना ज़ाध है लुज वाला चैकर यह मैरा ना मैरे टैटो चलो यह मैने निकलवाल यह और अभी इसको पहन के चेक करती हूं कि यह मुझे आता है यह नहीं आता अगा भी बता लग लग रहा है अभी नियुल नदल में यह यह एक यहाला पसंद किया था मुझे यह अज्छा लगा दूसरा प्र यह उच्छा लगा था पट्सजारा करे मुझे वैसा मिल तो गया है कब सब्सक्राइब लेंगा ही पहन तो प्यारा लग रहा है इसके लावा एक अच्छा यह भी लग रहा है लेकिन इसमें नहीं पीछे वाला इसमें नताशा का साइज है मेरा निये दूसरा जोने यह ट्राइक यह नहीं दूसरा पहले मैंने यह ट्राइ किया था यह मुझे आई नहीं रहा था और इसका काम देखो इसका काम भी कितना खुबसूरत है कलर मुझे यह था कि चलो गोल्डन कर लेती हूं लेकिन यह देखो यह भी बहुत प्यारा लग रहे है इसमें चंचं कैसी है जैसे काशी इसका जैसे मैंने पा करें से मतल देखो तरी यह सब देखो थाइज बिल्क अबराइज वाव नाइस अब यह श्यद आखिए आख और अच्छा लग रहा है यह अब भी बहुत अबिल्गा लग यह श्याद़ एक रूचा है यह खिखोट जोल्री बहुत जादा है क्योंके न जूल्री बहुत ब कि यहां से जूलरी भी साथ में मैच करके ले जो हाँ यह वाला अच्छा लग रहा है बहुत प्यारा लग रहा है अज़िक यह वाइट भी प्यारा लग रहा है अम्मी को जोना वाइट बहुत पसंद है तो नीचे देखो इस तरह से इसका यह गारा खारा रहा और पर यह इसकी स्लिवस पेखो कितनी प्यारी है इसके इलावह यह वाला भी काफी लाइट है मायो महंधी के हैसाब से थलका है जैसे बाकी बहुत ज़्यादा वजनी है यह वाला कलर भी अच्छा लग रहे है बनावा बहुत प्यार है इनकी डिटेल मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी नमबर के साथ बाकी अगर आपको यहां से ड्रेस खरीदना है तो खरीद सकते हो अगर आपके पास कोई ड्रेस है आप सेल करना चाहते हो तो आप इनकी शौप पे सेल भी कर सकते हो आप रेंट पे भी ले सकते हो जो यहां की अप प्राइस की बात करें यहां पर बहुत महंगे महंगे ड्रेस है और नॉर्मल जैसे मैं मॉल में भी गई थी देखने के लिए एक एक लाग का लेंगा यहाँ पर 15-15 लाग के 16-16 लाग के लेंगे इतना ज्यादा महंगे और डिजाइनर के तो बहतर है कि वही हम थोड़ा सा रेंट दे कर इसको एक दिन के लिए पहनना होता है और फिर बाकी दिन से पढ़े रहते हैं तो पैसा वेस्ट करने वाली बात है खुबसूरत से खुबसूरत ड्रेस भी पहनो और रेंट पे लेकर और बस यह कि उसको फिर वापस कर दो आपके पैसों की बचत और खुबसूरत कपड़े भी पहन लो इनका काम देखो कितना अच्छा है और हाँ जैसे क्लाइंट लेकर जाते हैं किसी के मोती निकले होते हैं या कहीं से भी थोड़ा बहुत कुछ भी खराब होता है तो आपको दुबारा से वो बना के ड्राय क्लिन करके आपको देते हैं लेकिन इसके लिए क्या करना होता है कि आपको पहले बुकिंग करानी पड़ती है मतलब जैसे आपके पास शादी होने से पहले कुछ टाइम हो तब ही आप बुकिंग करा लो वरना टाइम पे हर ड्रेस आपको अवैलिबल नहीं मिलेगा क्योंकि यहां पे काफी सारे ऐसे थे जो लाइट थे मुझे लाइट अच्छे लग रहे थे रेड यह है कि प्यारे बहुत थे लेकिन दुलहन पे अच्छे लगते हैं और बारात वाले दिन सिर्फ दुलहन पे ही ऐसे ड्रेस अच्छे लगते है तो हाँ मुझे जैसे कि य पहला पहला लहंगा पहना वो भी किसी डिजाइनर का है 16,000,000 का है और यहां पर आपको वेलवेट के मिलेंगे हर तरह के मिलेंगे जिस तरह के भी जैसे दुलने है ना बहुत ज़्यदा शौक होता है हर दुलन को कि हमारा खुबसूरत लहंगा हो शादी पे उस तरह का आप यहां से ले सकते हो अपनी मर्जी के शौक पूरे कर सकते है और फिर वापस इनको दे दो तो खेर मैं यहां पर पहली बार आई हूँ तो मुझे यहां पे काफी ने रहा है यहां पे भी बहुत अच्छा एक्सपिरिंस रहा है किसी को लेना हो तो हाँ आप ले सकते हो मेरे लिए जरूर मुझे बताना मैं क्या करूँ मुझे रेड में बहुत सारे उप्शन थे इस तरह के जैसा यह उप्शन था आप यह भी ले सकते हो रेड महरून वेलवेट में यहां से मैं कोई भी लेती तो मुझे मिल रहे थे लिकिन मुझे ना यह कलर मुझे यह था कि प्यारे हैं ना और हां इनके साथ आप आओ तो यहां से आप जूलरी भी ले सकते हो मैचिंग की जूलरी भी रेंट पे ले जो ड्रेस भी रेंट पे ले जो तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा तो बस अब यहां से निकलते हैं काफी टाइम हो गया मैंने देख लिए नंबर मेरे पास है मुझे अच्छा लगेगा तो इनको एक डन कर दूँगी फैलाला हम घर चलते हैं चलते हैं लाफेज बहुत अच्छा लगा नाताशा आपसे मिलकर असलाम लेकूं बच्चे क्या हाल किया बच्चों ने बच्चे से यह बटे बाइट जागरी सो रही है है अला मेरे खर को तो देखो यहां पर यह बिस्तर लगाया था बच्चों ने मेरे बगार भर कैसा है बस मैंने तो अपने दोस्त बना लिए अब मैंने याए करूंगी ठीक है मेरे बच्चा मुझे इतनी याद आई मुमा की शेहजादी यह दिदी पर यह पर यह तो इन में क्या चल रहा है चाय बना रहे है चाय बना रहे हो आज आप घर नहीं थी मैंने आपको बहुत मिश्किया है कि आप उतियों रोज चाय बनती है आट तो दूद भी वैसा गव नहीं लड़ाई नहीं लड़ाई नहीं लड़ाई नहीं देखो अब लड़ाई कर रहा है मुझे नहीं मिलरी मैं आपको मैं नहीं मिलरी इस नौबीता को लड़ाई कर रहा है मुझे आज मैंने अपने उपर ना बहुत बड़ा सच में कंट्रोल कि आज मेरे लिए बहुत अच्छ है न आष है फेशल का और इसका असली रेजल्ट दो दिन बाद मिलेगा आज मुझे आसा लगता है मेरे फेस की deep cleaning हुई है जैसे हम घर की deep cleaning करते न वैसे आज मेरे फेस की deep cleaning हुई है क्योंकि आज से तीन सल पहले जब मैं मेकब किया करती थी वीडियो बनाया करती थी मेकब की तो face की cleansing करना, face की care करना, black head निकालना वो सब करते थे तो नोस भी चमकता था तो आप देखो आप देखो अब असल अब सच में मेरी skin ऐसा साफ लग रही है न मुझे आज से वो तीन सल पहले वाले इपनी स्कीन याद आई है तो केर करो तो देखो केर तो बिल्कूल भी नहीं थी कुछ भी नहीं था और उसके बाद कुछ ऐसा रिजल्ट आया अभी दो दिन देखेंगे और मजीद इसमें कहते हैं कि ना निखार आएगा तो ब्यद सही नहीं है मेरे बेबी की हाँ आये सोना नहीं है बस ये लो ठीक है